सो गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब। सो गाइस आज मैं एक किलो का cake बनाऊंगा। सो गाइस एक किलो का cake जो है ये गाइस मैं डिस्प्ले के लिए बनाऊंगा, जो गाइस बेकरी में शो करने के लिए रखते हैं। कोई कस्टमर अगर देख के अच्छा लगे तो ही गाइस ये cake कस्टमर लेगा। तो उस हिसाब से हम इस cake को डिज़ाइन करेंगे ताकि कस्टमर इस cake पे अट्रैक्ट हो। एंड एक दिन में अगर ये cake ना ही जाए, जैसे कि आज मैं मॉर्निंग में बना रहा हूँ, शाम तक अगर ना भी जाए तो रात में फ्रिज में रखने से ये cake का जो डिज़ाइन है वो ख़राब ना हो, उस हिसाब से हम इस cake को डिज़ाइन करेंगे। तो गाइस डिज़ाइन का जो प्रोसेस है वो भी मैं बहुत ही सिंपल रखने की कोशिश करूँगा। एंड हालांकि मेरे हर एक जो डिज़ाइन होता है वो मैं बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो गाइस मैं क्या करूँगा, सबसे पहले एक किलो का जो cake है इसको मैं अपने हिसाब से आइसिंग कर लूँगा। लेकिन दोस्तों आजकल गर्मी का मौसम है, जिन लोगों के पास एसी नहीं है वो लोग मॉर्निंग में ही cake बना लेना, नहीं तो गाइस बाद में थोड़ा मुश्किल हो सकता है, दिक्कत आ सकता है डिज़ाइन करने में। क्रीम जो है वो मेल्ट हो जाएगा, उसमें फिनिशिंग नहीं आएगा। तो उस हिसाब से आप cake जो है इसको मॉर्निंग में ही डिज़ाइन कर लेना, उससे आपको अच्छा फिनिशिंग मिलेगा एंड काम करने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। अदरवाइज़ आप क्या कर सकते हो, क्रीम व्हिप करने के बाद इसको ज़्यादा टाइम फ्रिज में ही रख देना। उससे गाइस क्या होगा, क्रीम जो है वो ज़्यादा वॉल्यूम देगा एंड cake का जो डिज़ाइन है उसमें गाइस काफ़ी अच्छा फिनिशिंग होगा। एंड गाइस बात करते करते यहाँ पे जो एक किलो का cake है इसके ऊपर मैंने जेल को स्प्रेड कर दिया एंड साइड की ओर मैंने दिया है, इसको भी मैं प्लेन कर लूँगा। सो, दोस्तों ये जो डिज़ाइन है मैं बहुत ज़्यादा सिंपल तरीके से मैं आपके साथ शेयर करूँगा ताकि गाइस आप भी इस तरीके का cake घर पे बना सको। तो साइड की ओर मैंने प्लेन कर दिया पतला प्लास्टिक पेपर से। अभी मैं क्या करूँगा, बस पिंक कलर की लिक्विड से मैं थोड़ा व्हिप क्रीम के अंदर इस तरीके से मैंने लिक्विड ऐड कर दिया एंड इसको छोटा सा पाइपिंग में पैक करने के बाद जहाँ पे वाइट स्पेस है उस साइड पे मैं इस तरीके से पाइपिंग कर लूँगा, चारों ओर मैं कवर कर लूँगा। क्योंकि गाइस इस तरीके का जो भी cake design होता है वो दिखने में बड़ा लगता है एंड कस्टमर ज़्यादा अट्रैक्ट होता है। एंड दूसरी बात, एक दिन में अगर ये cake ना भी जाए तो भी गाइस इसका जो डिज़ाइन है इसमें कोई भी बदलाव नहीं आएगा। थोड़ा बहुत तो आएगा लेकिन ज़्यादा नहीं आएगा, थोड़ा तो मतलब होता ही है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, टू डी नोजल से, इस नोजल को बहुत सारे लोग एन वन नोजल भी कहते हैं, लेकिन यहाँ पे टू डी लिखा हुआ है इसलिए मैं इसको टू डी नोजल कहता हूँ। तो थोड़ा व्हिप क्रीम लेने के बाद यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक साइड पे पिंक कलर लिक्विड, दूसरा साइड पे येलो कलर लिक्विड, इसको मैं इस तरीके से कर दिया है लिक्विड को ऐड। उसके बाद मैं पाइपिंग में पैक कर दूंगा। अभी गाइस इसका जो डिज़ाइन होगा एंड जो कलर होगा वो गाइस दिखने में काफ़ी अच्छा लगेगा एंड बहुत ही अट्रैक्टिव लगेगा। इसलिए गाइस मैं इस तरीके का जो डिज़ाइन है वो फैंसी cake या डिस्प्ले cake में मैं बहुत ज़्यादा करता हूँ, क्योंकि गाइस दिखने में अच्छा लगता है एंड काफ़ी बड़ा भी लगता है दिखने में। तो गाइस आप जैसे कि देख सकते हो मैं इस नोजल से मैं कैसे डिज़ाइन कर रहा हूँ, बस प्रेशर करके मैं ऊपर की ओर खींच रहा हूँ एंड ये जो डिज़ाइन है ये बन रहा है। एंड गाइस ये जो cake है ये दिखने में भी काफ़ी बड़ा लग रहा है, इसलिए गाइस लोग इस cake में ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। इसलिए गाइस इस cake का डिज़ाइन में फैंसी cake या डिस्प्ले cake में बहुत ज़्यादा करता हूँ। जैसे ही गाइस आप देख सकते हैं इस cake का जो कलर है वो भी कितना मतलब शाइन होके निकल रहा है। एक साइड पे पिंक कलर, दूसरे साइड पे येलो कलर। तो गाइस दिखने में काफ़ी अच्छा लगता है एंड आपको कैसे लग रहा है, अच्छा लगा या नहीं कमेंट में ज़रूर बोलना। तो गाइस मैं इसी नोजल से ही क्या करूँगा, cake की साइड की और जो बॉर्डर है वो भी मैं कवर कर लूँगा। तो क्योंकि गाइस ये जो नोजल है साइड की और बॉर्डर करने से वो गाइस छोटा छोटा फ्लावर का जो लुक है वो आ जाता है एंड काफ़ी अच्छा लगता है मुझे। तो आपको कैसे लगता है एंड आपने कभी इस तरीके का cake design ट्राई किया है या ट्राई करोगे कमेंट में ज़रूर बोलना। मैं भी देखना चाहता हूँ कितने लोग इस cake का जो डिज़ाइन है वो ट्राई करना चाहते हैं या करेंगे। तो गाइस डिज़ाइन तो हो गया, अभी हम क्या करेंगे, इस cake में फ्लावर बनाएंगे। फ्लावर गाइस बहुत ही सिंपल है, फ्लावर में ज़्यादा यूज़ नहीं करूँगा क्योंकि गाइस ज़्यादा अगर क्रीम यूज़ करूँगा तो उसमें भी कस्टमर का कंप्लेन आ जाएगा कि इसमें बहुत ज़्यादा क्रीम है। तो इसलिए गाइस मैं ज़्यादा फ्लावर इस पर यूज़ नहीं करूँगा, बस दो तीन ही फ्लावर मैं इसमें बना के ऐड कर दूंगा। तो सबसे पहले मैं जो फ्लावर यूज़ करूँगा वो मैं रेड कलर का यूज़ करूँगा एंड उसके बाद मैं cake के हिसाब से देखकर कि कौन सा फ्लावर, कौन सी कलर की फ्लावर इसमें अच्छा लगेगा, उस हिसाब से मैं इस cake के ऊपर फ्लावर ऐड करूँगा। सबसे पहले तो मैं बीच में जो है वो मैं रेड कलर ही यूज़ करूँगा क्योंकि गाइस रेड कलर का जो फ्लावर है काफ़ी सारे कस्टमर का डिमांड रहता है कि फ्लावर हो तो रेड कलर ही हो। लेकिन दोस्तों तीनों फ्लावर जो होगा वो रेड नहीं होगा, एक फ्लावर मैं रेड कर दूंगा, दूसरा ब्लू एंड उस हिसाब से मैं और एक भी फ्लावर इस पर ऐड करूँगा, मतलब तीन फ्लावर मैं इस पर बनाऊंगा। पहला होगा रेड एंड दोनों साइड पे दो ब्लू कलर का फ्लावर मैं ऐड कर दूंगा। एंड आप अपने हिसाब से जो भी आपको कलर अच्छा लगे तो उस हिसाब से आप चाहो तो अपने हिसाब से भी फ्लावर कलर करके ऐड कर देना। तो ये फैंसी cake है, इसका डिज़ाइन ख़राब ना हो, दिखने में अच्छा लगे, काफ़ी अट्रैक्टिव लगे, इसलिए गाइस मैं अपने हिसाब से यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, रेड कलर एंड दोनों साइड पे दो ब्लू कलर का फ्लावर मैं ऐड कर दूंगा। लेकिन गाइस मैंने यहाँ पे थोड़ा जल्दीबाजी किया है, इसलिए गाइस ये जो फ्लावर है ये मेरे से गिर गया है। आपको cake बनाते टाइम कोई भी जल्दीबाजी नहीं करना, नहीं तो आपके साथ भी कुछ ऐसा ही हो सकता है। तो गाइस कोई भी जल्दीबाजी नहीं करना, बस आराम आराम से cake को डिज़ाइन करना चाहिए। मैं गाइस बहुत ही अर्जेंटली ये cake चाहिए था, इसलिए गाइस मैं काफ़ी स्पीडली मैं इस cake को बना रहा हूँ ताकि डिस्प्ले हो जाए, cake दुकान में चला जाए एंड अच्छे से शो करके वो लोग रख पाए। इसलिए गाइस मैं बहुत ही जल्दी से बना रहा था, लेकिन गाइस आपको कोई भी जल्दीबाजी नहीं करना, धीरे धीरे cake को बनाना है ताकि cake का जो लुक है वो अच्छा हो एंड अच्छा होना भी चाहिए। एंड सबसे लास्ट में मैंने क्या किया, येलो कलर क्रीम को पाइपिंग में पैक करने के बाद फ्लावर का जो पत्ता है वो मैं कुछ इस तरीके से बना दूंगा।
एंड गाइस मैं वी शेप पे पाइपिंग को कट करके पत्ता इसलिए नहीं बना रहा हूँ क्योंकि मैं अगर उस तरीके का पत्ता बनाऊँ तो इसमें थोड़ा स्पेस कम हो जाएगा एंड कस्टमर अगर चाहे तो इस cake में लंबा या कुछ भी नाम नहीं लिख सकता। इसलिए गाइस मैंने स्पेस को थोड़ा ज़्यादा रखा ताकि कस्टमर इसमें कोई भी लंबा भी नाम होगा या कुछ भी लिखने को होगा, इसमें कोई भी लंबा भी नाम होगा या कुछ भी लिखने को होगा तो वो आसानी से लिख सके। तो गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करना एंड पहली बार हमारे चैनल पे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर देना। एंड गाइस मैंने कुछ दिनों से वीडियो अपलोड नहीं किया, इसलिए गाइस एल्गोरिदम के लिए कम से कम वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना अगर वीडियो अच्छा लगे तो, ताकि गाइस और भी लोगों के साथ पास ये जो वीडियो का रीच है वो जाए एंड वो लोग भी इस वीडियो को देख पाएँ। तो गाइस मेरे एंड में यही रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना एंड इस तरह का और भी वीडियो देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much, bye.